राजस्थान में बीजेपी के वरिष्ठ नेता और सवाई माधोपुर विधायक kirodi lal meena की वजह से सियासत में जमकर हलचल मची हुई है। इस बीच kirodi lal meena ने सवाई माधोपुर विधानसभा क्षेत्र के शहरी और ग्रामीण इलाकों में पेयजल संकट को लेकर बड़ी डिमांड उठाई है। इसको लेकर उन्होंने चंबल नदौती सवाई माधोपुर पेयजल योजना पर भी बड़े सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने तंज कसते हुए लिखा कि कब मरेगी सासू और कब आएंगे आंसू जैसी स्थिति लोगों के सामने पेयजल संकट के कारण हो रही है। जिस तरीके से योजना का कार्य चला उससे तो 20 साल बाद भी सवाई माधोपुर के लोगों को पानी नहीं मिल पाया। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. Sawai Madhopur के विधायक kirodi lal meena ने अपने विधानसभा क्षेत्र में गहराए पेयजल संकट को लेकर मुख्यमंत्री भजनलाल और जलदाय मंत्री कन्हैयालाल मीणा को पत्र लिखा है। इसमें उन्होंने अपने विधानसभा क्षेत्र में पेयजल संकट के कारण गंभीर हालात बताए हैं। उन्होंने लिखा कि गर्मी के मौसम में सवाई माधोपुर के शहरी इलाकों में पानी की आपूर्ति केवल 20 मिनट हो रही है। इसके कारण अब लोगों के हालात कब मरेगी सासू कब आएंगे आंसू जैसी स्थिति हो गई है। उन्होंने ग्रामीण इलाकों में पेयजल संकट की स्थिति से भी अवगत कराते हुए मुख्यमंत्री और जलदाय मंत्री से पेयजल संकट का जल्द समाधान निकालने की अपील की है। kirodi lal meena ने पत्र में बताया कि 2004 में चंबल नदौती सवाई माधोपुर पेयजल योजना की स्वीकृति दी गई। इस समय उसकी लागत चार सौ अठहत्तर पॉइंट इक्यावन करोड़ रुपए थी। इस योजना में सवाई माधोपुर के शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में पानी की आपूर्ति किए जाना प्रस्तावित था, लेकिन बार-बार सोर्स बदलने की वजह से 20 साल बाद भी सवाई माधोपुर के हालात जैसे के तैसे हैं। अब तक योजना का पानी नहीं पहुंच पाया। उन्होंने पत्र में पेयजल संकट को दूर करने के लिए सवाई माधोपुर को ercp के तहत ईसरदा दौसा पेयजल योजना से जोड़ने की मांग की है। साथ में उन्होंने रामेश्वर घाट से भी पेयजल आपूर्ति के लिए विकल्प का भी सुझाव दिया है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News। शुक्रिया।